मैंने एक बहुत ही रोचक कहानी सुनी तो मैं आपको अब सुनाना चाहता हूँ शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ एक बार स्कूल के पहले दिन पर अंक नौ ने नौ नमबर ने अंक आठ को थपड़ मार दिया आठ ने पुझा अरे भाई क्यों मारा मेरी क्या गलती थी तो नौ ने कहा मैं बढ़ा हूँ थपड़ मार सकता हूँ और अंक नौ की ये बात संते ही पूरी कक्षा में थपड़ों की जो बौचार थी वो शुरू हो गई आठ ने साथ को मारा साथ ने छे को मारा छे ने पांच को मारा और ऐसा करते करते जब दो ने एक को थपड़ मारा तो शूनी जो था ना वो विचारा समझ गया कि पड़ेगी अब तो दुबग के कोने में बैठ गया शून्य को ऐसा कोने में दुबग बैठा हुआ देख करके एक ने कहा रे भाईया तु क्यों डर मत मैं तुझे नहीं मारने वाला हूं पर यह कहते ही एक जाकर के शूनी के बगल में बैठें बगल में बैठने का मतलब किया हुआ कि शून्य था वो हो गया दस कि जहां सब अपने से छोड़े को थपड़ मार रहे थे हैं, आपने तो मुझे बड़ा बना दिया, ऐसा क्यों? तो एक ने कहा, देखो भाईया, बड़ा वो नहीं होता है जो खुद को बड़ा जाने या माने, बड़ा वो होता है जो किसी दूसरे को बड़ा बना दे. बड़ा होता है अपनी सोच से, इनसान बड़ा होता है अपने क्यान से.